सबसे बड़ा नुकसान, देश का सबसे बड़ा नुकसान नफरत और हिंसा से होता है। सही? आपने, अगर आपके परिवार में भाई भाई के बीच में लड़ाई हो जाए, बाप बेटे के बीच में लड़ाई हो जाए, बहनों के बीच में लड़ाई हो जाए, वो परिवार सफल हो सकता है क्या? कभी नहीं हो सकता। देश भी वैसा ही होता है। अगर देश में नफरत फैलती है, हिंसा फैलती है, देश का भला नहीं हो सकता। मैंने यात्रा क्यों की? चार हजार किलोमीटर चलना आसान बात नहीं है भाई और बहनों। आपने मेरी मदद की, आपने पूरी अपनी शक्ति झोंक दी, आपने मुझे मदद की तो मैं कर दिया, मैंने कर दिया। मगर मैं भारत जोड़ो यात्रा पे क्यों निकला? क्योंकि मैं चाहता था कि यह देश जो है मोहब्बत का देश है, नफरत का देश नहीं है। और मैं मोहब्बत की राजनीति करना चाहता था, क्योंकि मैं देश प्रेमी हूं, देशभक्त हूं, और मैं जानता हूं देश को कमजोर करने का सबसे बेहतर तरीका नफरत फैला दो, देश कमजोर हो जाएगा। परिवार को कमजोर करना है, नफरत फैला दो, भाई भाई के बीच में नफरत फैला दो, परिवार कमजोर हो जाएगा। देश को कमजोर करना है, भाई भाई के बीच में नफरत फैला दो, देश कमजोर हो जाएगा। युवाओं के बीच में नफरत फैला दो, देश कमजोर हो जाएगा। इसलिए मैंने नारा दिया, सबसे अच्छा नारा हिंदुस्तान के भविष्य के भविष्य के लिए सबसे अच्छा नारा, नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलनी है। और यात्रा से बहुत फायदा हुआ, बहुत लोग जुड़े, नफरत मिटी। और अब